नमस्कार साथियों, मैं मुकेश परिहार youth academy के यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं। Good morning to all of you. आज हम पढ़ रहे हैं बालविकास एवं शिक्षा शास्त्र, और बालविकास और शिक्षा शास्त्र में हम शैशवावस्था, बाल्यावस्था के बारे में पढ़ चुके हैं। आज हम पढ़ेंगे किशोरावस्था के बारे में। किशोरावस्था, garbhavastha, देखो garbhavastha, शैशवावस्था और बाल्यावस्था के बाद ये चौथी अवस्था है। तो बालविकास की ये अंतिम अवस्था कही जा सकती है किशोरावस्था के बारे में। किशोरावस्था के बारे में आज हम पढ़ेंगे। तो किशोरावस्था के बारे में अगर हम पढ़ें तो उससे पहले हम यहाँ पे स्टार्ट करते हैं adolescence. adolescence किशोरावस्था का अंग्रेजी नाम है। देखिए अब शुरू करते हैं हम यहाँ पे। किशोरावस्था शब्द की उत्पत्ति लेटिन भाषा के एडोल केयर से हुई है। ध्यान रखिएगा, वर्ड कौन सा आया? एडो एडोल केयर। तो adolescence शब्द की उत्पत्ति लेटिन भाषा के एडोल केयर शब्द से हुई है, जिसका अर्थ होता है परिपक्वता की ओर ले जाना। कहाँ ले जाना? परिपक्वता की ओर ले जाना, मैच्योरिटी की तरफ ले जाना। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा कहाँ से हुई है, लेटिन भाषा के। तो देखिए लेटिन भाषा अलग होती है, ठीक ठीक, और उसके बाद एक और होती है ग्रीक, जिसको अपन बोलते हैं ग्रीस भी हम बोलते हैं, यूनान भी हम बोलते हैं। ये तीनों ने, ये तीनों एक है और ये ये अलग है। तो यहाँ पे लेटिन भाषा जो होती है वो होती है अलग भाषा। तो लेटिन भाषा से एडोल केयर से हुई है, जिसका मतलब होता है परिपक्वता की ओर ले जाना। यानी यहाँ पर क्या होता है, बालक के अंदर मैच्योरिटी या परिपक्वता आने लग जाती है। परिपक्वता कैसी? जैसे संवेगों की भी परिपक्वता परिपक्वता हो जाती है, शारीरिक में भी जो होती है मैच्योरिटी हो जाती है, परिपक्वता आ जाती है। मानसिक हो गया, शारीरिक हो गया, संवेगात्मक हो गया, सामाजिक हो गया। यहाँ पर हर जो विकास है, विकास का आयाम है, वो अपनी परिपक्वता की ओर चला जाता है। ठीक है, हम चलते हैं आगे इसकी तरफ। पहला है आपके पास स्टैनली हॉल। ध्यान रखिएगा, सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे जो वर्ड आ रहा है वो स्टैनली हॉल। स्टैनली हॉल ने उन्नीस सौ चार में एक अपनी बुक प्रकाशित करी, adolescence. adolescence का मतलब होता है किशोरावस्था। उस बुक के कुछ मुख्य बिंदु के बारे में हम पढ़ते हैं। ठीक है, उस मुख्य बिंदु के बारे में पढ़ते हैं। किशोरों में जो भी परिवर्तन होता है, किशोरा नहीं वो, किशोरों में किशोरों में जो भी परिवर्तन दिखाई देते हैं वे अचानक होते हैं, उनका पूर्व अवस्था से कोई संबंध नहीं होता। देखिए यहाँ पे बारह साल के बाद बच्चा के अंदर एकदम बहुत परिवर्तन हो जाता है। जैसे उसको दाढ़ी मूछें आने लग जाती है, है ना, महिलाओं में जो वक्षस्थल बढ़ने लग जाते हैं। तो जो परिवर्तन होते हैं वो एकदम होते हैं और इतने अचानक होते हैं कि जो किशोर अवस्था होती है, जो किशोर खुद है वो पता ही नहीं लगता है कि मेरे अंदर इतने परिवर्तन हो रहे हैं। तो किशोरों में जो भी परिवर्तन हो दिखाई देते हैं वे अचानक होते हैं और उनका पूर्व अवस्था से, पूर्व अवस्था मतलब होता है शैशवावस्था से और बाल्यावस्था से कोई संबंध नहीं होता है।
स्टैनली हॉल ने अपने आकस्मिक विकास के सिद्धांत के पक्ष में एक और पुनरावर्ती का सिद्धांत दिया। कौन सा सिद्धांत दिया स्टैनली हॉल ने? देखो, जो परिवर्तन अचानक होते हैं उसको आकस्मिक विकास का सिद्धांत किया, और उन्होंने पुनरावर्ती का सिद्धांत भी प्रस्तुत किया। पुनरावर्ती का सिद्धांत का मतलब होता है कि <clears throat> जो चीजें, देखो यहाँ पर एक और चीज देखिए कि यहाँ पर किसी ने कहा है कि शैशवावस्था का जो है ये पुनरावृत्ति होती है। यहाँ पर क्या होती है, शैशवावस्था की क्या होती है, पुनरावृत्ति होती है। तो शैशवावस्था की अगर पुनरावृत्ति होती तो स्टैनली हॉल ने पुनरावृत्ति का सिद्धांत किया, अतः इनका सिद्धांत सर्वश्रेष्ठ माना गया। किसका सिद्धांत माना गया? स्टैनली हॉल के। और इसीलिए स्टैनली हॉल को किशोर अवस्था का या किशोरावस्था का जनक माना गया। किशोरावस्था का जनक किसे माना गया? स्टैनली हॉल को। किसके कारण माना गया? क्योंकि उन्होंने दो जो सिद्धांत दिए, मुख्य बिंदु दिए adolescence बुक के, उसके कारण। ठीक है, चलते हैं हम आगे। किशोरावस्था के बारे में मनोवैज्ञानिकों की परिभाषाएं, मनोवैज्ञानिकों ने क्या क्या परिभाषाएं दी है उसके बारे में। सबसे पहले दिए स्टैनली हॉल। स्टैनली हॉल ने बहुत बड़ी प्यारी बात कही है, ध्यान रखिएगा, इनको याद रखना है अपने को। किशोरावस्था बड़े संघर्ष, तनाव, दबाव व तूफान की आयु है। ठीक है, बहुत ज़्यादा संघर्ष, तनाव, दबाव और तूफान की आयु। इसका मतलब क्या हुआ? बहुत ही ज़्यादा संघर्ष होता है वहाँ। ठीक है, अब संघर्ष कैसा हुआ? क्योंकि जब उसके अंदर बहुत ही अचानक परिवर्तन होते हैं तो वो संघर्ष करता रहता है, अपने करियर के लिए के लिए संघर्ष करता रहता है, अपने भविष्य के चिंता के लिए, भविष्य के में क्या होगा उसका, उसके लिए करता है। और उस भविष्य के संघर्ष के कारण उसके अंदर तनाव पैदा होता है, उसी के अंदर दबाव पैदा होता है और उसके अंदर तूफान पैदा होता है। तूफान का मतलब होता है कि मैं ये करूँ कि वो करूँ कि मैं अब ये करूँ। विरोध की अवस्था भी होती है। देखिए, वो चाहता है कि मैं इंजीनियरिंग करूं और उसके पिताजी चाहते हैं कि डॉक्टरी करो, तो बहुत सारे जो संघर्ष होते हैं, तूफान होते हैं, दबाव आते हैं, यहाँ पर आते हैं। यहाँ पर क्या होता है, माता पिता को भी बालक से बड़ी अपेक्षाएं होती है, तो वो अपेक्षा के कारण यहाँ पर क्या होता है, माता पिता अलग चाहते हैं, वो अलग चाहता है, तो वहाँ पर तूफान और विरोध की अवस्था भी होती है। किशोरावस्था में शारीरिक, मानसिक और सामाजिक विकास अचानक होती है। देखिए, उसके फिजिकल के बारे में बात करें तो उसका क्या होता है, अचानक उसकी लंबाई बढ़ने लग जाती है, अचानक उसका वजन भी बढ़ने लग जाता है, उसके अंदर उसके जो चेहरे पर जो है परिवर्तन आने लग जाता है, उसका मानसिक विकास बहुत तेज गति से यहाँ पे बहुत मतलब अचानक हो जाता है। जैसे कि अचानक का मतलब होता है जैसे कि उसका जो बुद्धि का विकास, सामाजिक विकास, समाज में जो विकास हो रहा है उसका, वो भी बहुत तेजी से होता है। तो इस प्रकार से किशोरावस्था में शारीरिक विकास, मानसिक विकास, सामाजिक विकास क्या होते हैं, अचानक होते हैं। ठीक है, ये किसने बोला है? स्टैनली हॉल ने। तो स्टैनली हॉल यहाँ पे जो दो बातें कहते हैं, संघर्ष, तनाव, दबाव, तूफान। स्टैनली हॉल, स्टैनली हॉल क्या कहते हैं, संघर्ष, दबाव, तूफान। और शारीरिक, मानसिक और सामाजिक विकास क्या होते हैं, अचानक होते हैं। ये दो बातें कहते हैं। आगे चलते हैं हमारे पास किलपेट्रिक, किलपेट्रिक क्या बोलते हैं? किशोरावस्था जीवन का सबसे कठिन काल है। अच्छा, कठिन काल क्यों कहा जाता है भाई, आखिर कठिन काल क्यों कहा जाता है, ठीक है। तो किलपेट्रिक क्या है? जॉन डीवी के शिष्य है, ध्यान रखिएगा। अगर बात करें अपन तो क्या है ये? जॉन डीवी के शिष्य, जॉन डीवी के शिष्य हैं। कौन है? किलपेट्रिक। और जॉन डीवी के शिष्य के बाद किशोरावस्था जीव, जीवन की सबसे कठिन काल क्या है? कठिन काल क्यों भाई? यहाँ पर क्या होता है, बहुत ही संघर्ष, तनाव और दबाव होता है। देखो क्या होता है, आदमी यहाँ पे बारह साल से ऊपर हो जाता है। बारह साल का मतलब होता है नाइन से लगाकर टेंथ क्लास तक यहाँ पे रहता है, ठीक है। नाइन टेंथ से शुरू हो जाती है, तो नाइन टेंथ के बाद उसको सब्जेक्ट चुनना रहता है इलेवंथ में। अब इलेवंथ में सब्जेक्ट चुनना है तो माता अलग कह रही है, पिताजी अलग कह रहे हैं, दोस्त अलग कह रहे हैं, उसकी जो गर्लफ्रेंड है वो पता चला कि न जाना क्या कह रही है। तो किशोरावस्था क्या होता है, जीवन का सबसे कठिन काल होता है। यहाँ पर वो निर्णय नहीं ले पाता है क्या करूँ क्या नहीं करूँ, और कभी कभी वो गलत निर्णय की तरफ भी चला जाता है, माता पिता से विरोध भी हो जाता है उसको। तो ये क्या होता है, बड़ा कठिन काल होता है, ठीक है। किशोरावस्था क्या होता है, सबसे कठिन काल होता है। ये किसने कहा हुआ? किलपेट्रिक। किलपेट्रिक का मतलब होता है जैसे कि अपने को दीवार में किल ठोकना कठिन होता है ना, तो किलपेट्रिक ने क्या कहा है, कठिन काल कहा। वेलेंटाइन, किशोरावस्था अपराध की एक नाजुक अवस्था होती है, ठीक है। हम एक एक चीजों को यहाँ पे करेंगे, एक्सप्लेन करेंगे। वेलेंटाइन, देखो पहले तो याद करने के हिसाब से करेंगे नहीं, पहले अपन यहाँ सोचेंगे कि वाकई में वास्तविकता ऐसा क्यों कहा है। वेलेंटाइन कहता है किशोरावस्था एक अपराध की एक नाजुक अवस्था। अपराध की नाजुक अवस्था कैसे हो रही? यहाँ पे बच्चा क्या होता है, अपराध कर लेता है। जैसे अपराध क्या कर लेता है, जैसे ये किशोर है, हाँ, किशोर की गर्लफ्रेंड का बर्थडे आ गया, ठीक है, बर्थडे आ गया तो उसने क्या किया, बर्थडे के ऊपर आपको पता है गिफ्ट देना रहता है, तो गिफ्ट देने के लिए वो क्या करता है, उसके पास पैसे की जरूरत है। हो सकता है उसके माता पिता की आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं हो, या फिर वो उसके पास गिफ्ट खरीदने के लिए पैसे नहीं हो, तो क्या करता है, अपना इंप्रेशन जमाने के लिए, अपना प्रभाव जमाने के लिए, अपने मिथ्या प्रभाव जमाने के लिए, देखिए कोई झूठा प्रभाव ही ऐसा और क्या, और उस समय क्या होता है, कुछ दिखता नहीं है, तो आदमी बच्चा क्या करता है, किशोरावस्था क्या करती है कि वो उसको अपराध की तरफ ले जाती है। अपराध की तरफ का मतलब होता है वो घर से कुछ चुरा लेगा, अपने दोस्तों से, अपने मित्रों से कुछ झूठ बोल के ले लेगा, यार मेरे को बहुत बड़े अभी फीस चुकाना है, मेरे को किताबें को पैसे देना है। तो इस प्रकार से क्या होता है, बच्चा झूठ बोल के किसी न किसी प्रकार से अपराध की तरफ विमुख, अपराध की तरफ हो जाता है। और अपराध की तरफ होने के कारण किशोरावस्था अपराध की एक नाजुक अवस्था, ये वेलेंटाइन बोला। यहाँ पर वेलेंटाइन जी एक और बार बोलते हैं, व्यक्तिगत एवं घनिष्ठ मित्रता किशोरावस्था की प्रमुख विशेषता है। यहाँ पर घनिष्ठ मित्रता होती है। घनिष्ठ का मतलब होता है पक्की मित्रता, ऐसी पक्की मित्रता कि अगर उसकी तरफ कोई आंख उठा कर देख ले तो उसका थोबड़ा तोड़ दे वो, इस प्रकार से। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, किशोरावस्था अपराध की एक नाजुक अवस्था है और व्यक्तिगत एवं घनिष्ठ मित्रता किशोरावस्था की प्रमुख विशेषता होती है। तो वेलेंटाइन ने यहाँ पे तीन चीजें कही है, ठीक है। और आगे चलते हैं हम, अभी हम तीनों को, चलो यहाँ पे तीन जो लिखे हैं उनको याद भी कर लेते हैं। स्टेनली हॉल, स्टेनली स्टेनली का मतलब होता है एक हॉल है, क्या है, एक हॉल है। अब हॉल में अगर आदमी को आ, कहा जाए कि स्टे करो, स्टे का मतलब होता है रुकना, हिंदी इंग्लिश में बोलता है स्टे का मतलब होता है रुकना। तो क्या होता है, एक हॉल में गर्मी के दिनों में अगर कोई रोका जाए तो वो बड़ा संघर्ष हो जाता है, उसके लिए दबाव हो जाता है, तनाव हो जाता है, तूफान हो जाता है, और उसका शारीरिक, मानसिक और सामाजिक विकास में अचानक परिवर्तन हो जाने जाते हैं। वो हाथ पैर इधर फेंकने लग जाता है, दिमाग खराब हो जाता है उसका। तो इस प्रकार से किसी हॉल में बंद कर दो तो संघर्ष, तनाव, दबाव, तूफान, विरोध की अवस्था और किशोरावस्था, शारीरिक, मानसिक और सामाजिक विकास अचानक हो जाता है। तो एक तो ये याद हो गया। किल पैट्रिक मतलब होता है दिल दीवार में कील ठोकना कठिन है। और वैलेंटाइन का मतलब, वैलेंटाइन तो चौदह फरवरी को वैलेंटाइन डे आता है, तो वैलेंटाइन डे क्या करता है, अपराध करवाता है, और अपराध करवाता है और उसके बाद घनिष्ठ मित्रता भी करवाता है। तो ये पे वैलेंटाइन से अपनी याद कर सकते हैं। चलिए आगे चलते हैं हम, याद हो गए। रोस, रोस क्या बोलते हैं, किशोरावस्था शैशवावस्था की पुनरावृत्ति। क्या बोलते हैं, किशोरावस्था जो होती है वो शैशवावस्था की पुनरावृत्ति। अच्छा, पुनरावृत्ति क्यों क्यों कहा? देखिए, एक मन की चंचलता के बारे में बात करते हैं। मन की चंचलता, मन बड़ा चंचल होता है शैशवावस्था में, बड़ा चंचल होता है, इधर भी जाना उधर भी जाना। पापा से बोला मेरे को ये भी दिला दो, अगर कोई किसी टॉफी की दुकान पे चले गए तो मुझे पापा ये टॉफी भी दिला दो, मुझे ये टॉफी भी दिला दो, दस तरह की। अब उसको तो पता ही नहीं कि अच्छी क्या होती है बुरी, पर वो मन की चंचलता उसकी होती है। तो ऐसी की ऐसी मन की चंचलता किशोरावस्था में हो जाती है। बालक ये समझ नहीं पाता है कि मैं ये करूँ कि ये करूँ, मैं ना इंजीनियरिंग भी बन जाऊँ, मैं डॉक्टर भी बन जाऊँ, मैं वो पैसे वाला भी बन जाऊँ, मैं किसान भी बन जाऊँ। तो यहाँ पे क्या होता है, उसके मन में बड़ी चंचलता होती है। तो इसीलिए रोस ने इन्हीं गुणों के कारण कहा है कि किशोरावस्था शैशवावस्था की क्या होती है, पुनरावृत्ति होती है। क्या होती है, पुनरावृत्ति होती है। तो ये रोस ने कहा। रोस के बाद हम आगे चलते हैं। उसके बाद आता है स्किनर। स्किनर भाई साहब क्या बोलते हैं, स्किनर भाई साहब बोलते हैं कि किशोर को निर्णय लेने का कोई अनुभव नहीं होता। भाई किशोरों के अंदर क्या होता है, निर्णय लेने के कोई अनुभव नहीं होते हैं, अतः निर्देशन व परामर्श दे। देखो निर्णय नहीं ले पाता। निर्णय क्यों नहीं ले पाता, क्योंकि उसके अंदर अभी क्या है, उतना अनुभव नहीं है। वो जीवन में पहली बार आया, उसको थोड़ी पता है कि इससे कोई गलत हो जाएगा कि क्या हो जाएगा, कि क्योंकि एक आदमी जब उम्र के साथ साथ धीरे बढ़ता है तो उसको परिपक्वता आ जाती है। अब यहाँ परिपक्वता वो की तरफ जा रहा है, परिपक्व हुआ नहीं है, इसलिए उसके अंदर कोई निर्णय लेने का अनुभव नहीं होता। निर्णय जैसे कि मतलब होता है, जैसे कि थोड़ी देर के लिए निर्णय लेने का अनुभव नहीं होता, इसका मतलब क्या हो, जैसे कि उसकी एक गर्लफ्रेंड है, वो बहुत ही अच्छी मैथ्स पढ़ती है। क्या करती है, गर्लफ्रेंड, ये चोटी वाली देखो गर्लफ्रेंड उसकी, एक लड़का है, है ना, ये लड़का, अब उसकी एक गर्लफ्रेंड है जिसका मैथ्स बहुत ताकतवर है, और ये भाई साहब मैथ्स वैथ्स नहीं आती है इसको, तो सोशल साइंस बहुत अच्छी आती है, चित्रकारी आती है, हाँ किसी के बारे में कहा दो, घटना कह दो, लिखना कह दो, इस प्रकार से आती है। अब क्या होती है, इसको इससे प्रेम है। अब होने के कारण क्या होता है, इसने दसवीं के बाद मैथ्स ले ली, इलेवंथ में मैथ्स ले ली। अब पता है आपको जब इसके साथ रहना है, जुड़े रहना है, देखो इसकी फिजिक्स की ट्यूशन भी जाएगी, ये केमिस्ट्री की ट्यूशन भी जाएगी, बाय है ना, इस प्रकार की ट्यूशन भी जाएगी, तो दिन रात साथ में रहना। अब दिन रात साथ में रहना है तो लड़का क्या करेगा, लड़कियाँ बहुत होशियार रहती है, ध्यान रखिएगा, लड़कियाँ सेक्रीफाइस नहीं करेगी, सेक्रीफाइस करने का काम कौन करेंगे? लड़के करेंगे। त्याग का काम करना, तो त्याग का काम यहाँ पर देखिए, देखो एक बताओ, मेरे तो अच्छे परसेंटेज बनने, मैथ्स मैथ्स में लूँगे, वो थोड़ी बोलेगी मैं तो आर्ट्स लूँगी। अब लड़का क्या हो रहा है, लड़के तो बच्चा चले साठ बासठ परसेंट बने और उसको मैथ्स अच्छी नहीं लगती, अब वो क्या करता है, इसके कारण अपना मैथ्स ले लेगा। अब माता पिता उसको समझाते हैं, बेटा देख तेरा मैथ्स में अगर दिमाग नहीं है, आगे जाके अपने को तो इस प्रकार से करना, तेरे को गेम्स में अच्छी रुचि तो गेम्स में जाएंगे। नहीं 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 मैं तो मैथ्स लूँगा, मेरे को तो अच्छी लगती है। अब काई का अच्छी लगती है वो तो आपको पता ही है। तो इस प्रकार से क्या करता है वो ये काम करता है। पर यहाँ पर क्या होता है, माता पिता और शिक्षक की एक अहम भूमिका होती है उस बच्चे को वास्तविक आईना दिखाए। देखिए वास्तविक आईना दिखाएगा तो वो समझ जाएगा, ऐसी बात नहीं है, ऐसा तो है नहीं डब्बू तो है नहीं वो, तो समझ जाएगा। तो इस प्रकार से अतः निर्देशन व परामर्श दे उसको, ठीक है, समझ पाए मेरी बात को। चलिए स्किनर ने कहा। उसके बाद है जीन पियाजे। जीन पियाजे भाई साहब बोलते हैं किशोरावस्था महान आदर्शों वास्तविकताओं से अनुकूलन का समय है। महान आदर्शों का, महान आदर्शों का मतलब होता है वो आदर्श स्थापित करता है। आदर्श का मतलब होता है बड़े बड़े जो महान लोग होते हैं उनके पद पद चिन्हों पर चलने की कोशिश करता है। जैसे वीर सावरकर हो गया, उसके बाद यहाँ पे महात्मा गांधी जी हो गए, सुभाष चंद्र बोस हो गए, स्वामी विवेकानंद हो गए, उनके सब आदर्शों के ऊपर चलने की कोशिश करता है। और वास्तविकताओं से अनुकूल, और जितनी भी वास्तविकता होती है उनसे अनुकूलन का समय है। यानी वो क्या करता है, पुराने जो ज़माने की जो वास्तविकता है उससे वो करता है कि नहीं पहले ऐसे हुआ उस प्रकार से हुआ, तो यहाँ पर वास्तविकता से अनुकूलन का समय, ये कौन बोलता है, जीन पियाजे बोलता है। तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर जो चीज़ें अपनों ने पढ़ी, देखो अब क्या हो गया, पहले क्या पढ़ी थी अपनों ने, तीन पढ़ा था पहले, वेलेंटाइन है ना, वेलेंटाइन पढ़ा, स्टैनली हॉल पढ़ा और किलपैट्रिक पढ़ा। स्टैनली हॉल के बारे में पढ़ चुके हैं अपन, किलपैट्रिक के बारे में पढ़ चुके हैं और एक और वेलेंटाइन। अब रोस, स्किनर और जीन पियाजे को इस स्लाइड में पढ़ा है। तो रोस के बारे में शैशवावस्था की पुनरावृत्ति है, ठीक है, और उसके बाद स्किनर कोई अनुभव नहीं होता, स्किनर स्किनर मतलब कोई अनुभव नहीं होता, और जीन पियाजे मतलब महान आदर्शों और वास्तविकताओं से अनुकूलन का समय, ठीक है। अब इसके बारे में हम चलते हैं आगे। आगे अभी तक हम पढ़ चुके हैं क्या है, महान जो विज्ञान जो मनोवैज्ञानिक थे, जो आत्माएं थी, महान आत्माएं, उन्होंने किशोरावस्था के बारे में क्या कहा। अब उपनाम पढ़ते हैं। उपनाम का मतलब देखिए, कभी कभी ये बोला जाता है कि उलझन की अवस्था बालक के विकास की कौन सी अवस्था को कहा जाता है, तो इस प्रकार से आपको बताना पड़ेगा किशोरावस्था को कहा जाता है। जैसे कि आपने शैशवावस्था और बाल्यावस्था में उपनाम पढ़े ना, निक नेम जिसको बोलते हैं अपन, तो ये सबसे पहले है उलझन की अवस्था। देखिए उलझन का मतलब क्या हो रहा है, विकास की अवस्थाओं में तीव्र विकास होता है, ठीक है। एक और ध्यान रखिएगा, यहाँ पे क्या होता है, उलझन की अवस्था में यहाँ पे तीव्र विकास होता है। थोड़ा देखो, उलझन की अवस्था में क्या होता है, विकास की जो अवस्था होती है, विकास की अवस्था क्या होती है, शैशवावस्था, garbhavastha, शैशवावस्था और बाल्यावस्था और किशोरावस्था। तो इस किशोरावस्था में क्या होता है, यहाँ पे थोड़ा विकास तीव्र होता है। देखिए वहां पर भी होता था, पर यहाँ पे थोड़ा सा तीव्र होता है, और तीव्र होने के कारण क्या होता है, यहाँ पे कार्य की द्वंद्वता पाई जाती है।
देखिए सुबह एक दिन पाँच बजे उठता है और मेरे को तो आर्मी में जाना, तो सुबह पाँच बजे उठता है ना, दौड़ने चला जाता है ना, तीन दिन दौड़ता है, चार दिन दौड़ता है, दस दिन दौड़ता है ना, उसके बाद कोई दिमाग में आता है अरे यार ये पुलिस वुलिस की नौकरी नहीं करना, अपने को दौड़ना, आर्मी आर्मी में जाना, अपन तो बैंक बैंक की तैयारी करेंगे, तो फिर वो बैंक की तरफ विमुख हो जाता है, उधर मुंह मोड़ लेता है। उसके बाद तो क्या होता है, वो उलझन की अवस्था होती है, वो डिसाइड नहीं करता। उसको तो क्या होता है, जो अच्छा कहता है और तेरा तो ये अच्छा लगता है, तेरा तो शरीर अच्छा है, अब पता चला कि वो नहीं जाना चाहता है आर्मी में, पर तेरा तो शरीर अच्छा है तो, तो आर्मी में जा, तो शरीर से कोई थोड़ी उसका मन तो है ही नहीं। तो कहीं ना कहीं सारी चीज़ें क्या होती है, उलझन की अवस्था होती है, वो डिसाइड नहीं करता है पाता कहीं क्या बात है। और यही एक ऐसी अवस्था होती है जहाँ पर अगर बच्चा सुलझ गया तो उसका जीवन, उसका करियर पूरी तरह से बन जाएगा। अब हम चलते हैं आगे, दुखी अवस्था। आ हा हा दुखी अवस्था होती, दुखी क्यों होती, इसको दुखी अवस्था क्यों बोला? सबसे इंपॉर्टेंट क्या होती है, यहाँ पर भविष्य की चिंता होती है। किसकी चिंता होती है? भविष्य की। और भविष्य की चिंता ही उसको दुखी की अवस्था करती है। देखिए भविष्य की चिंता, यहाँ पर बच्चे क्या होता है, आप बिल्कुल एकदम किताबें बुलाओ, मेरे को तो ये बनना है ना, मेरे को तो टाटा बिरला जैसे बनना है, मेरे को तो बिल गेट्स जैसे बनना है, मुझे इस प्रकार से बनना है, अब मुकेश अंबानी जैसे बनना है। तो उसके लिए क्या होता है, वो सपने संजो रहता है और उसके बाद उसको वर्तमान में कुछ दिखाई नहीं पड़ता है, अरे क्या हो रहा है यार ये तो मैं तो कोई ज़्यादा नंबर कब जाऊँगा मैं वहाँ पे क्या होऊंगा। तो उसको भविष्य की चिंता बहुत रहती है और भविष्य की चिंता करने वाला आदमी दुखी ही रहता है, इसलिए वो दुखी अवस्था होती है। तो भविष्य की चिंता करने के कारण उसकी अवस्था क्या हो जाती है, दुखी अवस्था हो जाती है। आगे बढ़ते हैं हम, संवेगात्मक परिवर्तन की अवस्था। संवेगात्मक परिवर्तन का मतलब होता है उसके जो संवेग होते हैं, संवेग जैसे कि दुख है, सुख है, वो क्या होते हैं, वो क्या होते हैं, उसमें बहुत ज़्यादा परिवर्तन होता है। अब परिवर्तन कैसे होता है, पहले क्या होता था, बच्चा जैसे कि रो रहा है तो रो रो रहा है, हंस रहा है तो हंस ही रहा है, इस प्रकार से, मतलब वो अपने संवेगों पर नियंत्रण कम पा लेता है। पर यहाँ पर बुद्धि का विकास होने के कारण उसके अंदर संवेगों को नियंत्रित करने की प्रवृत्ति पाई जाती है। जैसे कि कभी कभी उसको क्या होता है, संवेग बड़े तीव्र हो जाते हैं और इसको काट डालूं, इसको मार डालूं, पर धीरे धीरे क्या होता है, उसकी बुद्धि कहती है बेटा देख तू रुक जा, कहीं काट डालूं मार डालूं कुछ नहीं होगा, जेल में चला जाएगा, पूरा जीवन खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो वो क्या होता है, खुद वह दूसरे को समझने लग जाता है और उचित संवेग का प्रयोग उचित अवस्थाओं पर करता है, उचित समय पर करता है। यानी यहाँ पे जो संवेग है वो उचित संवेग का प्रयोग, जैसे जहाँ गुस्सा दिखाना होता है वहाँ दिखाएगा, जहाँ गुस्सा नहीं दिखाना होता है वहाँ नहीं दिखाएगा, हर जगह नहीं दिखाएगा। पता चला कि हर जगह गुस्सा दिखा दे तो क्या होता है, उचित संवेग का प्रयोग उचित समय पर करने की उसके अंदर परिवर्तन आ जाता है, तो वो क्या होता है, संवेगात्मक परिवर्तन की अवस्था होती है। बहुत ही प्यारी। अब बसंत ऋतु और स्वर्णकाल उसको कहा जाता है। आहा, बसंत ऋतु है उसके लिए। आंखों में नींदे ना दिल में करार, ये गाना सुना है ना आपने, मोहब्बत भी क्या चीज। तो यहाँ पर क्या होता है, बसंत ऋतु, आहा, उसको ऐसा लगता है कि दुनिया बिल्कुल रंगीन है, दुनिया बिल्कुल एकदम सुंदर है, स्वर्ण काल है उसके लिए। यहाँ पर उसको इसके अलावा कुछ दिखता ही नहीं है, ना तो मम्मी दिखते हैं, ना पापा दिखते हैं, ना भाई दिखते हैं, ना बहन दिखते हैं, कुछ नहीं दिखता है। बस वही सुबह से उठ के बिल्कुल ख्यालों में। आपको पता है कई सारी फिल्में देखी होगी आपने, ठीक है, उन फिल्मों में क्या होता है, हीरो या हीरोइन बिल्कुल दिन रात उनके आगे पीछे आगे पीछे इस प्रकार से रहता है और बस उनको ख्वाबों में वही दिखते हैं। तो ये क्या होता है, बसंत ऋतु होती है। यहाँ पर किसी को किसी से अगर प्रेम हो गया है तो वो उसके लिए दिन रात उसी के लिए घूमता फिरेगा, वो सारी चीज़ें करता फिरेगा। तो वो क्या होता है, बसंत ऋतु। अच्छा, बसंत ऋतु क्या होती है, बिल्कुल सुंदर अवस्था होती है, बस उसको कुछ नहीं दिखता है, सब जगह हरा हरा ही दिखता है, कुछ भी दुख नहीं दिखता है, और वो उसके लिए गोल्डन एज होती है। स्वर्ण काल मतलब गोल्डन एरा होता है। तो इस प्रकार की चीज़ें भी यहाँ पर इसको कहा जाता है। अब अगला होता है, इसमें द्रुत <coughs> वो तीव्र विकास होता है, यानी विकास जो होता है बड़ा तीव्र होता है। विकास का मतलब यहाँ पे बात कर रहे हैं वही आपका मानसिक विकास, सामाजिक विकास, है ना, मानसिक विकास, सामाजिक विकास, संवेगात्मक विकास, भाषाई विकास, चारित्रिक विकास, ये इस प्रकार के जितने भी विकास के आयाम हैं उन सब का विकास बड़ी तीव्र अवस्था में होता है। आगे चलते हैं, जीवन का सबसे कठिन काल है, ध्यान रखिएगा। इससे पहले जीवन का कठिन काल नहीं था। शैशवावस्था उसके हंसते खेलते बीत जाती है, बाल्यावस्था भी बिल्कुल उसमें काम अवस्था बड़ी सुप्त रहती है। यहाँ पर क्या होता है, जो सेक्सुअलिटी थी वो अपने चरम पे हो जाती है, और सेक्सुअलिटी चरम पे होने के कारण क्या होता है, उसका बड़ा कठिन काल होता है। कई बार वो चाहता है कि मैं चीज़ करूँ, माता पिता चाहते हैं कि ये चीज़ मत कर, ये करो, ये नहीं करूँ, ये वहाँ जाऊँ, वो नहीं जाऊँ, इस प्रकार से। तो बड़ी उलझन की अवस्था, और उलझन की अवस्था के कारण क्या होता है, उसका जीवन बड़ा कठिन हो जाता है। तो जीवन का सबसे कठिन काल होता है। ध्यान रखिएगा, इसमें अभिभावक यानी माता पिता, पालक और शिक्षक की अहम भूमिका होती है। अगर जिस स्कूल में शिक्षक बालकों के इन सारे विकासों को अगर अच्छी तरह से समझ पाते हैं, ध्यान रखिएगा उस बालक का विकास बहुत अच्छा होता है। और जहाँ पर इन चीज़ों को ध्यान नहीं रखा जाता है, बालक आपराधिक प्रवृत्ति की तरफ मुड़ जाते हैं और वो उसके लिए खतरनाक साबित होते हैं। आगे चलते हैं हम, हमारे पास टीनेज, बहुत ही प्यारी है, इसको टीनेज भी बोलते हैं। देखो टीनेज क्यों बोलते हैं, आपको पता है किशोरावस्था जो शुरू होती है वो थर्टीन से शुरू होती है। किससे शुरू होती है? थर्टीन से। और कहाँ तक चलती है वो? एटीन से तक चलती है।
ठीक। तो टीन से लगाकर देखो ट्वेल्व, पहले क्या होता था इलेवन ट्वेल्व, और उसके बाद आता है थर्टीन, थर्टीन के बाद फोर्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन, एट्टीन, और एट्टीन के बाद आ जाता है नाइनटीन। तो एट्टीन तक हमारी अवस्था होती है। तो एट्टीन तक जो अवस्था होती है यानी टीन से टीन के बीच में, इसीलिए इसको बोलते हैं टीनेज। क्या बोलते हैं? टीनेज, ये उसका होता है टीनेज, ठीक है, ध्यान रखिएगा। टीनेज कैसे बोला जाता है? थर्टीन से एट्टीन के बीच में जो उम्र होती है उसको टीन टीन होता है, तो इसको बोलते हैं टीनेज। क्या बोलते हैं? टीनेज, ठीक है। अब आगे चलते हैं। इसको इसको एज ऑफ ब्यूटी भी का बोला जाता है। एज ऑफ ब्यूटी का मतलब होता है सुंदरता की उम्र होती है। <clears throat> तो सुंदरता की उम्र भी इसको बोला जाता है, जहाँ पर वो होता है बच्चा होता है बिल्कुल एकदम सुंदर सुंदर चीज़ें देखता है, और ये सुंदरता देखो सुंदर दिखने का भी बड़ा प्रयास करता है वो। हाँ, जैसे कि उसके काल में देखो सबसे अब सबका अपना अपना एक काल होता है। आपके माता पिता के काल के टाइम पे उनका कोई आदर्श रहे होंगे, आपके काल में रहे होंगे। अब आज की जैसे कि आज का कोई लड़का है तो वो क्या होगा, ऐश्वर्या राय के जैसे थोड़ी रहे, अपने अभिषेक बच्चन या फिर उसके जैसा नहीं। आज का जो बालक है वो रणवीर कपूर के हिसाब से रहेगा वो, ठीक है, और यहाँ पे तो रणवीर सिंह के हिसाब से रहेगा। तो ये जो ब्यूटी है, ये सुंदरता का जो उम्र है वो यहाँ पे रहेगा। लड़कियाँ क्या होती है, लड़कियाँ भी यहाँ पे जो <clears throat> जो हीरोइन होती है जैसे कि भूमि केवलेकर है उसके हिसाब से रहेगी। तो यहाँ पर क्या होता है, लड़के और लड़कियाँ जो है अपने आदर्शों के हिसाब से रहते हैं, उनकी तरफ बाल बनाते हैं, उनकी तरफ बॉडी बनाने के रखते हैं, उनकी तरफ कपड़े पहनने के रहते हैं। तो इस प्रकार से एज ऑफ ब्यूटी है, ठीक है। अब किशोरावस्था की प्रमुख विशेषताएं, तो यहाँ पर हमने उपनाम पढ़ लिए और उपनाम के बाद अब पढ़ेंगे किशोरावस्था की प्रमुख विशेषताएं। विशेषताओं के बारे में पढ़ते हैं। किशोरावस्था की प्रमुख विशेषताओं के बारे में पहली विशेषता है कि किशोर पुरुषत्व एवं किशोरी मातृत्व को प्राप्त करती है। इसका मतलब समझेंगे, देखो हर एक चीज का मतलब समझेंगे। किशोर क्या करते हैं, पुरुषत्व। पुरुषत्व का मतलब देखो जो पुरुषों में गुण होते हैं, देखो पुरुषों में क्या क्या गुण होते हैं। पुरुषों में देखो पुरुषत्व का मतलब होता है ऐसा नहीं, उसके अंदर जो पुरुषत्व के गुण का होता है, जैसे कि उसका सीना बढ़ने लग जाता है, उसके जो मसल्स हैं वो बढ़ने लग जाते हैं, ठीक है, उसके दाढ़ी आने लग जाती है, उसकी मूछें आने लग जाती है, तो वो पुरुषत्व को प्राप्त करता है। और ना उसकी आवाज़ जो होती है मोटी हो जाती है। देखिए अभी तक क्या होता है, बारह तेरह साल तक के बच्चों में लड़कों और लड़कियों की आवाज़ में कोई पड़ता है, तो यहाँ पर पुरुषत्व के जो गुण होते हैं जैसे मोटी आवाज़, उसके मसल्स बढ़ना, उसके दाढ़ी मूछे टाइप आना, तो वो किशोरत्व को प्राप्त कर लेती है। और किशोरी क्या करती है, मातृत्व को प्राप्त कर लेती है। अब मातृत्व को प्राप्त मतलब होता है जैसे कि उसकी आवाज़ पतली होना, है ना, उसके वक्ष स्थलों का बढ़ना, इस प्रकार से तो मातृत्व को प्राप्त करती है। तो यहाँ पर किशोरी पुरुषत्व को और किशोरी किशोर पुरुषत्व को और किशोरी मातृत्व को प्राप्त होने लग जाती है। ये इसकी विशेषता हो गई। अब दूसरी विशेषता के बारे में जाते हैं, लंबाई व विकास में तीव्र वृद्धि को देखने मिलती है। यहाँ पे आप देखते हैं और दस साल का बच्चा देखा था ना, अभी तेरह चौदह साल में और घणो लंबो भी गयो तो यार, तो इस प्रकार से, और अभी तो पापा तो बड़ो भी गयो, तो इस प्रकार से यहाँ पे क्या होता है, लंबाई व विकास में तीव्र वृद्धि देखने को मिलती है, ठीक है। अब उसके बाद बात करते हैं मानसिक शक्तियों का तीव्र विकास होता है। मानसिक शक्तियों का तीव्र विकास का मतलब क्या है, इसके बारे में पढ़ते हैं। मानसिक विकास जो होता है या मानसिक शक्तियाँ होती है, मानसिक शक्तियाँ क्या होती है, पहली बात तो ये बताओ। अपने मस्तिष्क की शक्ति, जैसे कि सबसे पहले है चिंतन, ये भाई अपनी मानसिक शक्तियाँ हैं ना, ठीक है। तो चिंतन मतलब सोचना, ठीक है, कल्पना करना, ये इसकी मानसिक शक्तियाँ। स्मरण करना, किसी चीज़ को याद रखना, है ना। उसके बाद मनन करना किसी चीज़ का, ठीक है। तो चिंतन करना, कल्पना करना, स्मरण करना, मनन करना, अमूर्त चिंतन करना, ये सारी स्मरण मानसिक शक्तियों का तीव्र विकास हो जाता है। ये सभी शैशवावस्था और किशोर बाल्यावस्था में कम रहती है, ठीक है। तो ये मानसिक शक्तियों का तीव्र विकास यहाँ पर हो जाता है। आगे चलते हैं हम, हमारे पास संवेगों की प्रबलता देखने को मिलती है। बहुत ध्यान रख लेना, संवेगों की प्रबलता देखने को मिलती है, इसका मतलब क्या होता है, उसके संवेग बड़े प्रबल होते हैं। क्या होते हैं? प्रबल होते हैं, और उस प्रबल के साथ मजबूत भी होते हैं। वो हर किसी से डरता नहीं है, उसके संवेग बड़े प्रबल होते हैं और बड़े मजबूत होते हैं, ठीक है। और उसमें परिवर्तन भी दिखता है। क्या दिखता है? परिवर्तन दिखता है। परिवर्तन का मतलब होता है जैसे कि थोड़ी देर के लिए पहले उसका संवेग क्या होता था, हंस देता था, अब वो हंसता हंसता नहीं, बहुत ज़्यादा दे, मतलब ऐसा नहीं कि कोई भी चुटकुला सुना है ना जोर जोर से ठहाके लगा के हंस रहा है, तो इस प्रकार से नहीं होता। तो संवेगों में क्या होता है, प्रबलता देखने को मिलती है। और इसी संवेगों की प्रबलता देखने के लिए ध्यान रखिएगा, एक वाक्य लिखिएगा यहाँ पे, अगर यहाँ पे हमने नहीं लिखवाया है तो ये नहीं लिखवाया है, चलो। असंभव लगने वाले कार्य कर लेता है वो, ध्यान रखिएगा, क्या कर लेता है वो, असंभव लगने वाले कार्य कर लेता है। समझ पा रहे हो? असंभव लगने वाले कार्य करने लग जाता है, यानी कोई काम बहुत असंभव होता है। जैसे कि थोड़ी देर के लिए आ, <clears throat> मुझे पता है, मेरा भी एक मित्र, तो उसने क्या किया कि जो टेंथ हुआ, टेंथ में क्या हुआ, एक लड़की थी, उसके साथ उसकी कंपटीशन हो गई। हो जाती है कभी कभी, ऐसा नहीं है दोस्ती होती है, कभी कभी लड़ाई पड़ाई भी हो जाती है। तो उसने बोला तेरे को तो गणित वणित आती नहीं है और तू क्या करेगा। तो उस लड़के ने टेंथ के बाद इलेवेंथ में मैथ्स ली, जबकि उसकी मैथ्स बहुत वीक थी। ध्यान रखिएगा, वो लड़का टेंथ के बाद इलेवेंथ और ट्वेल्थ में बहुत अच्छे नंबर लाया और उस लड़की से ज़्यादा नंबर लाया। क्यों? क्योंकि उसका ईगो हर्ट हो गया था, और उसका ईगो हर्ट होने पर यहाँ पर कभी कभी असंभव लगने वाले कार्य भी वो कर लेता है, ध्यान रखिएगा। तो ये संवेगों की प्रबलता के कारण होता है। एक और चीज़ ध्यान रखिएगा, एक मूवी देखी होगी मेरी शादी में जरूर आना, वहाँ पे हीरो क्या करता है, एक छोटा सा क्लर्क रहता है और हीरोइन क्या होती है, पी एस सी की तैयारी कर रही रहती है। जब जब शादी होती है उसी समय उसका पी एस सी में क्या सिलेक्शन हो जाता है और वो उसको पता है कि उसके ससुराल वाले उसको नौकरी नहीं करने देंगे पी एस सी में, तो वो भाग जाती है। लड़का का ईगो हर्ट हो जाता है और लड़का उसके सामने फिर कलेक्टर बन के आता है।
ध्यान रखिएगा। तो इस प्रकार से चीज़ें होती है साहब जीवन में। तो ये सारी क्या होती है, ये किशोरावस्था में हो जाती है और संवेगों की प्रबलता देखने को। और यहाँ पर ध्यान रखिएगा वो पॉजिटिव की तरफ होना चाहिए। बहुत सारे लोग नेगेटिव की तरफ होते हैं, बिल्कुल ढक्कन खोला खत्म काम और जीवन को बर्बाद बन लेंगे, देवदास की तरफ बना लेंगे। नहीं, जीवन को पॉजिटिविटी की तरफ ले जाइए, ठीक है। आगे चलते हैं। इस अवस्था में मन या मस्तिष्क पुनः चंचल हो जाता है। देखो रोस ने बोला है कि ये शैशवावस्था जो होती है, किशोरावस्था जो होती है, वो शैशवावस्था की क्या होती है, पुनरावर्तित। तो इस अवस्था में मन या मस्तिष्क पुनः चंचल और स्थिर हो जाता है, ठीक है। आगे चलते हैं। सर्वाधिक काम प्रवृत्ति एवं सर्वाधिक विषम लैंगिक आकर्षण बालक बालिका, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। और इसके बारे में माता पिता, बालक, शिक्षक है, पालक है, जो उसके बड़े हैं भाई बहन, उनको ध्यान रखना है। एक तो सेक्सुअलिटी बहुत हो जाती है। अच्छा, सेक्सुअलिटी होती है, यहाँ पर भी कंट्रोल, कंट्रोल का मतलब होता है, देखो ध्यान रखिएगा, उसको मोबाइल दिया जा रहा है तो उस मोबाइल के बारे में आप ध्यान रखिए वो किस प्रकार की चीज़ें देख रहा है। विषम लैंगिक आकर्षण होता है, यानी एक लड़का है एक लड़की के प्रति क्या करेगा, आकर्षण करेगा, और एक लड़की है वो लड़के के प्रति आकर्षण करेगी, ठीक है। विपरीत आकर्षण, विपरीत लिंगों में रुचि हो जाती है। क्यों? अच्छा, विपरीत लिंगों में रुचि क्यों हो जाती है? क्योंकि देखो वो नाटक देख रहा है, वो मूवी देख रहा है, कहीं पर भी बात कर रहा है, तो एक लड़का है एक लड़की से प्रेम हो रहा है, ठीक है। कहिए इतनी सारी मूवी में क्या होता है, एक हीरो होती है एक हीरोइन होती है, दोनों डांस करते हैं, गीत गाते हैं, आखिरी में जाके शादी हो जाती है। ये लगभग नाइन्टी परसेंट जो कहानियाँ होती है, स्टोरीज होती है, वो इसी की कहानी है। तो इस प्रकार से क्या होता है, बच्चा क्या होता है, समाज में जो होता है वही ग्रहण करेगा। तो इसके कारण क्या होता है, उसकी सेक्सुअलिटी और विषम लैंगिक आकर्षण बढ़ जाता है। पर यहाँ पर क्या होता है, माता पिता अभिभावक बहुत ही रोल, बड़ा रोल करता है, क्योंकि यहाँ पर जो भी बनना है उसको जीवन में वो यहीं से बनता है, और बिगड़ना है तो भी यहीं से बिगड़ता है, ठीक है। तो उसका इसीलिए कहा गया है कि उसका निर्देशन आवश्यक है। कल्पना का बाहुल्य व दिवा स्वप्न के प्रति, आ हा हा, कल्पना का बाहुल्य, यहाँ पे कल्पना करता है, हाँ मैं राजा हूँगा, मेरे साथ एक रानी भी होगी, तू मेरी रानी रहेगी, मैं तेरा राजा रहूँगा और हम जीवन में आगे बढ़ेंगे। वो दिवा स्वप्न और डे ड्रीम देखता है, है ना, ठीक है। उसको पता ही नहीं लगता कि जीवन में, अच्छा उसको तो पता ही नहीं अभी जीवन में क्या होना है, है ना। देखो, किसी दिन बनूंगी मैं राजा की रानी, लड़कियां ये गाना गाती है, है ना, और राजा भी बोलता है तू मेरा राजा मैं तेरी रानी, ठीक है। तो इस प्रकार से बुद्धि, अब कहाँ राजा ने रानी, यहाँ पे तो घर में तो दो वक्त के खाने के फोड़े फड़ रहे हैं उन्हें, और राजा ने रानी बन रहे हैं, पर बन रहे हैं, ठीक है। तो उसको कोई चिंता ही नहीं है, माता पिता दिन रात धूप में काम कर रहे हैं और उसको कर रहे हैं, और ये राजा रानी कर रहा है। तो कल्पना का बाहुल्य होता है, दिवा स्वप्न की प्रवृत्ति होती है, ठीक है। समूह में घनिष्ठ मित्रता देखने को मिलती है, यानी यह मित्रता जो होती है वो बड़ी घनिष्ठ होती है। घनिष्ठ मित्रता का मतलब क्या हो रहा है कि उसके जो मित्र होते हैं, जैसे कि आपको पता होगा इसी अवस्था में क्या होता है, बच्चे क्या होता है रैगिंग लेते हैं कॉलेजों में जाके उस प्रकार से, तो मित्रता बड़ी इतनी घनिष्ठ होती है। और यहाँ पर कि जैसे किसी को दोस्त को किसी ने बोल दिया और सारे दोस्त मिलकर ना उसको ऐसी पिटाई करेंगे ऐसी पिटाई करेंगे, तो मित्रता बड़ी घनिष्ठ देखने को मिलती है। आगे चलते हैं, विषमलिंगी आकर्षण तो है ही, अभी बताया, ऊपर ही बताया। उसके बाद होता है स्वतंत्रता की भावना। वो क्या होता है, स्वतंत्र रहना चाहता है। जैसे कि यहाँ पे क्या होता है, मम्मी जैसे कि बोलती लड़की को, ए कहीं जाना मत, इधर करना मत, उधर मत बैठ, उधर मत बैठ, है ना, बाल कैसे बनाए तूने आज, कपड़े कैसे पहन लिए। परंतु ध्यान रखिएगा वो स्वतंत्र नहीं, मैं तो मेरे चाहूँगी जैसे करूँगी, मैं तो ये करूँगी, मैं तो ये करूँगा मेरे हिसाब से। लड़का भी है, अब पिताजी कहते ही हैं कि तूने कैसा बाल कटे लिया रही है, हैं कैसा पेंट पहन लिया है, ये कैसी क्या बात करे, क्योंकि वो पिताजी पिताजी के हिसाब से बात करते हैं। बालक क्या होता है, आज की भावनाओं में बहे जा रहा है, तो क्या होता है, स्वतंत्र रहना चाहता है, वो उसका विरोध भी करता है कि नहीं ये थाने के मालूम ठीक है जानो। तो इस प्रकार से स्वतंत्र उसके अंदर त्याग, बलिदान, परोपकार, सेवा, सहयोग, मित्रता की भावना को देखने को मिलती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है साहब। यहाँ पर बालक के अंदर सेक्रीफाइस भी आता है, ध्यान रखिएगा, छोटे छोटे सेक्रीफाइस भी करता था। क्या पता एक लड़की से जो प्रेम करता है और उसका जो एक और दोस्त है वो वो भी इसी लड़की से, देखा होगा ना, मूवी देखते हो आप तो, मूवी बहुत होशियार लोग हो सब आजकल आजकल तो मूवी देखते हैं तो एक ही दो लड़के जो मिलकर एक ही लड़की से प्रेम करते हैं, तो अब क्या होता है, एक दोनों और दोनों दोस्त होते हैं, तो क्या होता है, कोई जो आदमी जो लड़का होता है वो अपने दोस्त के लिए उस प्रेम को त्याग कर देता है, ठीक है। तो देखा होगा ना आपने मूवियों में इस प्रकार से, तो ये त्याग हो जाता है। बलिदान की भावना भी होती है, कहीं पर भी उसको जाना हो और चला जाएगा वो, ठीक है। बलिदान का मतलब यहाँ पे देश सेवा का जज्बा हो जाता है, परोपकार का होता है, कोई भी सेवा करने का मौका मिलता है वो करता है, सहयोग का भी करता है, और मित्रता की भावना को भी देखने को मिलती है, ठीक है। आगे चलते हैं, नेतृत्व की भावना। नेतृत्व का मतलब होता है किसी को भी झंडा आगे ढबाना हो तो वो ढब ले, और अब मैं तो आपको पता है यहाँ पर क्या होता है, किशोरावस्था में छोटी छोटी चीज़ें जैसे दल बनने लग जाते हैं। यहाँ पर कोई आतंकवादी संगठन अगर कर रहे हो और उसके बाद कोई जैसे कि किसी भी, जैसे कि आर एस एस है, यहाँ पर कई भी बहुत सारे संगठन होते हैं, वो बजरंग दल हो गया, हिंदुओं में दल होते हैं, मुस्लिम में दल होते हैं, यहाँ पर जो दल होता है कोई भी हो, वहाँ पर क्या होता है वो उसका नेतृत्व करने लग जाता है। नेतृत्व का मतलब गांव में भी छोटे छोटे कोई दल होते हैं, वहाँ पर भी क्या होता है, जैसे कि एक जल समिति बना दी तो जल समिति का प्रमुख बन जाएगा वो, ठीक है, है ना। तो यहाँ पर नेतृत्व की भावना होती है, उसके अंदर वो आगे बढ़कर बढ़ चढ़कर भाग लेने की होती है। स्वाभिमान की भावना भी होती है उसके अंदर। स्वाभिमान का मतलब क्या होता है, पहले तो बताओ स्वाभिमान क्या होता है, है ना। हाँ, स्वाभिमान का मतलब होता है उसका जो अहम है उसके ऊपर ध्यान रखता है। अगर उसके स्वाभिमान को किसी ने ठेस पहुंचाई, स्वाभिमान का मतलब होता है हैं थूके करेगा थन तो क्या आवे हैं जीवन में कहीं कीधो के थने आज तक, दसवीं में तो अतराक परसेंट बनिया, माना कि वो लड़का बारहवीं में, दसवीं में तेरे इतने परसेंट बने, अब क्या बनाएगा तू, तो तो फेल हो जाएगा। अब अगर उसको ठेस जो पहुंच गई तो ध्यान रखिएगा वो फिर हालत ख़राब कर देता है। वो क्या कर देता है, पूरी तरह से डूब जाता है। यहाँ पर कई सारे जो परसेंटेज बनते हैं, कई सारे जो आदमी बच्चे जो आगे बढ़ते हैं वो अपने जो स्वाभिमान को बचाने के लिए आगे बढ़ते हैं, <clears throat> लोगों को गलत सिद्ध करने के लिए आगे बढ़ते हैं। और कभी कभी क्या होता है, लोग नेगेटिव भी हो जाते हैं, तो क्या होता है, घर छोड़ के चले जाते हैं। ओ मैंने बार बार क्या करें, मम्मी भी क्या करें, हैं तो इस प्रकार से तो यहाँ स्वाभिमान पॉजिटिव भी होते हैं, नेगेटिव भी होते हैं, पर यहाँ पर जो पॉजिटिव ले लिया जाता है वो जीवन में बहुत आगे जाता है। उसके बाद होता है यहाँ पे वीर पूजा की भावना। देखो यहाँ पे बच्चा क्या होता है, किसी न किसी को अपना वीर या आइडल मानने लग जाता है, आदर्श मानने लग जाता है, इसलिए उसका जैसे यहाँ पे भगत सिंह हो गया, ए पी जे अब्दुल कलाम हो गए, स्वामी विवेकानंद हो गए, महात्मा गांधी हो गए, तो इस प्रकार से वीर सावरकर हो गए, या कहीं पर भी किसी को भी अपना एक आदर्श बनाकर उसकी पूजा करने लग जाता है, वीर पूजा, और उस जैसा दिखना चाहता है वो, ठीक है। अच्छा, अपराध की भावना भी उसकी अवस्था हो जाती है, यानी वो अपराध करना भी सीख जाता है। अपराध का मतलब होता है जैसे कि प्रेम में संतुष्टि नहीं मिले, है ना, और कहीं पर भी अपना रिजल्ट है उसमें संतुष्टि नहीं मिले, तो वो अपराध की भावना भी स्वीकार कर लेता है और अपराध उसमें बढ़ जाते हैं। जैसे अपराध तो बहुत सारे कारण से बढ़ जाते हैं। अपराध कैसे बढ़ जाते हैं, जैसे कि उसको कोई काम करना हो, उसको कोई चीज़ लाना हो, पैसे चाहिए उसको, तो वो पैसे नहीं मिलते हैं, तो वो अपराध करके पैसे कमाने लग जाता है। अच्छा, ईश्वर की सत्ता को भी स्वीकार करने लग जाता है। यहाँ पर जो बालक होता है, देखो ध्यान रखिएगा, बड़ी चीज़ छोटी छोटी, ईश्वर की सत्ता को स्वीकार करने लग जाता है। इसका मतलब क्या होता है, उसको लग जाता है कि ईश्वर है, और इसलिए देखा होगा इस प्रकार के बालक जो क्या होता है मंदिर मस्जिदों में बहुत जाते हैं, है ना, और भगवान के पास माता और मेरे को बी ए पास करा दे, मेरे को ग्रेजुएशन पास करा, मेरा बैंक में नौकरी लगा देना, मैं आपके लिए करूँगा। और काले काले डोरे हाथ में पहन लेते हैं, गले में बड़ी मालाएं डाल लेते हैं, है ना, और तिलक लगाते हैं चंदन का ना, ईश्वर की सत्ता। तो देखो ध्यान रखना, ईश्वर की सत्ता को स्वीकार करना बहुत अच्छी बात है, इसलिए वो ईश्वर की, और यहाँ पर क्या होता है वो डिपेंड हो जाते हैं कि मुझे ईश्वर की सहायता, ईश्वर मुझे मेरी सहायता करेगा और मुझे आगे ले जाएगा, ठीक है। उसके बाद होता है तार्किक अमूर्त चिंतन की अवस्था, यानी बच्चा यहाँ पर क्या होता है, अमूर्त चिंतन भी करता है। अमूर्त चिंतन का मतलब होता है अगर मैं अभी बारहवीं में कुछ नहीं करूंगा ना तो आगे जाके मेरे जीवन में, अमूर्त चिंतन का मतलब होता है जो उसको नहीं दिख रहा है वो भी वो देखने का प्रयास कर रहा है। जैसे कि अभी अभी मैंने दसवीं में क्या किया, दसवीं के बाद मेरा अच्छे परसेंटेज बने, इलेवंथ में मैंने है ना बायो लिया, अब इलेवंथ में बायो लूँगा तो मैं डॉक्टर बनूंगा, डॉक्टर बनूंगा तो मैं अभी है ना इतने पैसे कमाऊंगा, वो देखा ना डॉक्टर वो इतने पैसे कमाता है उतने पैसे कमाऊंगा। तो ये सारी चीज़ें क्या होती है तर्क रूप से, और वो अमूर्त चिंतन का मतलब होता है जो उसको नहीं दिख रहा है उसके बारे में भी वो सोच पाता है। तो इस प्रकार से अमूर्त चिंतन की अवस्था भी कहते हैं इसको। तो ये आज आपने क्या पढ़ा है, किशोरावस्था के प्रमुख मनोवैज्ञानिकों के कुछ कथन थे, इसके उपनाम थे और उनकी विशेषताओं के बारे में आपने पढ़ा, ठीक है। आशा करते हैं कि ये चैप्टर जो है आपको बड़ा अच्छा लग रहा होगा। अब किशोरावस्था में शारीरिक विकास, मानसिक विकास, सामाजिक विकास और संवेगात्मक विकास के बारे में हमें पढ़ना है, एक लेक्चर में और ख़त्म कर देंगे, ठीक है। तो आशा करता हूँ कि चीज़ें आपको अच्छी लग रही होगी। कहीं भी कोई दिक्कत हो, मन में कोई उलझन हो तो आप हमें ज़रूर बताइएगा, हम धीरे धीरे आपकी तरफ बाल विकास की तरफ भी आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है। तो बहुत बहुत धन्यवाद, thank you so much, जय हिंद, जय भारत।